नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो आज हम बात करेंगे DELED एग्जाम 2022 लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो आज हमारी तारीख हो चुकी है 22 अक्टूबर 2022 की बड़ी अपडेट में। सबसे पहले बात करेंगे आज की breaking news. PNP latest update को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। बात करेंगे DElEd first, second, third, fourth semester date sheet 2022 की अपडेट के बारे में। और बात होगी दोस्तों रिजल्ट के लिए सिर्फ DElEd result dot com website के बारे में, ठीक है। तो दोस्तों इस समय की पहले बड़ी खुशखबरी हम आपके सामने रखें कि पंजाब कैबिनेट ने दिया है कर्मचारियों को दीपावली का गिफ्ट, पुरानी पेंशन योजना बहाली को मंजूरी दे दी गई है। जी हाँ दोस्तों, एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी हम आपके सामने रख रहे हैं। तो मान के चलिए आज नहीं तो कल उत्तर प्रदेश में भी पुरानी पेंशन लागू कर दी जाएगी। हो सकता है कि ये सरकार लागू ना करे, जब सरकार बदल जाए तब ये स्कीम लागू हो, लेकिन होना कंफर्म है, ठीक है। तो काफी जगह दोस्तों देखिए जहां पर कांग्रेस की सरकार है वहां पर पुरानी पेंशन योजना को लागू किया जा रहा है, या तो अब यहाँ पर आम आदमी पार्टी की आई तब भी कर दिया गया। तो अभी गुजरात में चुनाव होने वाले, ये बात आप लोग बेहतर अच्छे से जान रहे होंगे। तो पूरा मैटर यही सब है। उसके बाद देखिए उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती आरक्षण मामले में अगली सुनवाई 3 तारीख को होगी, ठीक है। अगर आप लोग आरक्षण के अंतर्गत आते हैं, अगर आप लोग ओबीसी कैटेगरी के छात्र हैं, एससी कैटेगरी के छात्र हैं, तब भैया आप इस अपडेट को जरूर देखिएगा, क्योंकि आज नहीं तो कल आप भी नई शिक्षक भर्ती में सम्मिलित होंगे ही, फिर आपके साथ कोई नाइंसाफी ना हो, इसलिए सारी जानकारी आपके पास पहले से होनी चाहिए। तो उसके बाद दोस्तों हम लोग बात करेंगे कनिष्ठ सहायक मुख्य परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन 21 नवंबर से होगा। बारह सौ बासठ रिक्त पद देखे विज्ञापन व खबर के अपडेट अभी देखेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए पेंशनरों पर भी तरस नहीं खाते ट्रेजरी के बाबू, क्या अपडेट है इसको भी देखेंगे। फिर दोस्तों बात करेंगे जो CTET के लिए पब्लिक नोटिस या सार्वजनिक सूचना जारी की गई थी 20 अक्टूबर को, ठीक है। यहाँ पर बिल्कुल क्लियर लिखा है 31 अक्टूबर से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू होगी। और एक बात याद रखिए, पहले आओ पहले पाओ, तो इसको जरा ध्यान में रखिएगा। अगर आप लोग CTET के लिए ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, नहीं तो बाद में पछताना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि आपको सेंटर आपके घर के नज़दीक मिले, ठीक है, तो आपको पहले से पहले जितना जल्दी हो सके आप लोग को ऑनलाइन आवेदन करना है। लेट करेंगे तो हो सकता है कि आपका सेंटर आपके घर से काफी दूर बना दिया जाए, ठीक है ना, फिर आप पेपर दे या ना दे आपका पैसा डूब भी जाएगा। तो याद रखिएगा कि भैया जो जनरल या ओबीसी कैटेगरी के लिए फीस है, अगर आप सिर्फ एक पेपर देंगे, पेपर 1 या पेपर 2, तो आपको एक हजार रुपये देना पड़ेगा। अगर आप दोनों पेपर देंगे तो बारह सौ रुपये।
एस सी, एस टी और विकलांग कैटेगरी के लिए फीस पाँच सौ रुपये रखी गई है एक पेपर के लिए। अगर आप दोनों पेपर देना चाहेंगे तो छः सौ रुपये। ठीक है, ये फीस का मैटर हो गया। ऑनलाइन आवेदन इकतीस तारीख से शुरू होगा अक्टूबर में, बस इसी महीने लास्ट में शुरू होने वाला है। एक बात और आपको ध्यान में रखना जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, पता है क्या कि किन किन बच्चों को आवेदन का मौका मिलेगा। हाल ही में एनसीटीई ने एक गाइडलाइंस जारी की थी या एक नोटिस जारी की गई जिसमें यह कहा गया कि जो बच्चे DELED या बीएड में एडमिशन ले लेते हैं उनका टेट मान्य होगा। लेकिन दोस्तों जब अभी CTET के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू की जाएगी, अभी बिल्कुल ये क्लियर नहीं किया गया, ठीक है, तब वहां पर दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा कि क्या जो बच्चे अभी इस साल 2022 में भी एडमिशन ले रहे हैं क्या उन बच्चों को भी आवेदन का मौका मिलेगा कि वही नियम लागू रहेगा कि जो बच्चे फाइनल ईयर के छात्र हैं उनको मौका मिलेगा। ठीक है, बाकी DELED 2021 बैच तक उम्मीद है मौका मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं DELED परीक्षा DATE SHEET. ठीक है, अब बिल्कुल आप लोग नजदीक आ चुके हैं पेपर के, तो गाइस तैयारी अंतिम रूप से शुरू कर दीजिए। ठीक है, आप देख सकते हैं प्रथम Semester DATE SHEET यहाँ पर है, द्वितीय Semester DATE SHEET. स्पेशली आपको फोकस करना है गणित के पेपर में और संस्कृत या उर्दू रहेगा फर्स्ट सेमेस्टर में। अगर हम बात करेंगे द्वितीय सेमेस्टर की तो यहाँ पर गणित और उसके बाद अंग्रेजी रहने वाला है। ठीक है, तो इसमें आपको फोकस क्या करना है कि इस पेपर में आपको क्लासरूम से बाहर जाने की अनुमति नहीं मिलेगी जो बच्चे Semester Exam देंगे। आप देख सकते हैं इसकी टाइमिंग साढ़े ग्यारह बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक है। ठीक है, तो जब आप लोग विज्ञान का पेपर देने, देखिए इसी दिन आपका विज्ञान का पेपर सुबह दस बजे से ग्यारह बजे तक होगा। जब आप विज्ञान का पेपर देने पहुंचेंगे तो फिर आपको बाहर जाने का मौका नहीं मिलता। तो लापरवाही की कोई गुंजाइश ना हो, आपका पेपर खराब ना हो और इस बार आप हर हालत में रिजल्ट में आपके पास लिखकर आना चाहिए। ठीक है, एक छोटी सी लापरवाही और रिजल्ट में आपका स्टेटस फेल हो जाता है, जो कि आप लोग को भी अच्छा नहीं लगता होगा। तो इसलिए बेहतर है कि स्टेटस जो हमारा बने वो पास का ही बने। ठीक है, तो चलिए एक एक करके आज की तमाम अपडेट्स को देख लेते हैं। पहले पहले इस अपडेट को देखते हैं जो कि इंपॉर्टेंट अपडेट है। आरक्षण को लेकर लखनऊ से अपडेट आ रही है। इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ पीठ ने उनहत्तर हजार सहायक शिक्षक भर्ती मामले में आरक्षित वर्ग की उन्नीस हजार सीटों पर आरक्षण मुद्दे पर अगली सुनवाई तीन नवंबर को नियत की है। इस मामले में अनारक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों की याचिकाओं पर न्यायमूर्ति पंकज भाटिया की एकल पीठ के समक्ष बृहस्पतिवार को सुनवाई हुई। याचियों का आरोप है कि आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को टेट तथा सहायक अध्यापक परीक्षा में अंकों में छूट देकर दोहरा आरक्षण दिया जा रहा है। इसको लेकर अनारक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों ने याचिका दाखिल कर अपने अधिवक्ता अमरेंद्र नाथ त्रिपाठी के माध्यम से बहस की।
ठीक है, जिस पर राज्य सरकार के अधिवक्ता ने कोर्ट को बताया कि टेट एक अर्हता परीक्षा है तथा इसमें दी गई अंकों की छूट या आरक्षण सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा के चरण में लागू नहीं होते हैं। ठीक है, सीधी सी बात समझ लीजिए, जो हमारा टेट का पेपर होता है, चाहे वो UPTET का पेपर हो, ठीक है, या CTET का पेपर हो, इसमें सिर्फ आपको पास करना है। ठीक है, अगर इसमें आप ओबीसी कैटेगरी के छात्र हैं तो पासिंग मार्क होती है 82 नंबर, एससी कैटेगरी के छात्र हैं पासिंग मार्क 82 नंबर, एसटी कैटेगरी के छात्र हैं पासिंग मार्क 82 नंबर, जनरल कैटेगरी के छात्र हैं पासिंग मार्क 90 नंबर। ठीक है, अगर आप ओबीसी कैटेगरी के छात्र हैं और यहाँ पर सिर्फ बयासी नंबर UPTET में ले आते हैं तो ये पर्याप्त है। और ओबीसी कैटेगरी का दूसरा छात्र UPTET में हो सकता है 140 नंबर ले आए, तो बयासी नंबर लाइए चाहे 140 नंबर लेकर आइए, रिजल्ट में सिर्फ आप क्वालिफाइड होंगे और आप शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। हाँ, लेकिन यही बात अगर सुपर टेट में अगर कोई बच्चा 140 नंबर ले आता है और ओबीसी कैटेगरी का, और एक बच्चा भैया सिर्फ मान लेते कि 100 नंबर लाता है, तो फिर सिलेक्शन तो भैया 140 वाले का ही होगा। याद रखिएगा, UPTET अलग मैटर है और सुपर टेट अलग। तो देखिए, पंजाब की भगवंत मान सरकार ने कर्मचारियों को दीपावली का गिफ्ट दिया है। सरकार ने कर्मचारियों का छह फीसदी डीए बढ़ाने का फैसला किया है। पंजाब कैबिनेट ने इसकी मंजूरी दे दी है। कैबिनेट में पुरानी पेंशन बहाली का निर्णय भी लिया गया है। इसके अलावा सभी जिलों में सीएम विंडो खोलने का भी निर्णय लिया गया है। पंजाब कैबिनेट ने पंजाब मंडी बोर्ड की सीनियर वाइस प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट की पोस्ट खत्म करने का भी निर्णय लिया है। सीएम भगवंत मान ने कहा कि उन्होंने कहा था कि वह पेंशन सिस्टम को रिव्यू कर रहे हैं। अब पंजाब सरकार ने फैसला किया है कि राज्य में ओल्ड पेंशन स्कीम लागू की जाएगी। इसका सैद्धांतिक तौर पर कैबिनेट में फैसला हो गया है। इससे लाखों कर्मचारियों को फायदा होगा। सीएम ने कहा कि उन्होंने यह कर्मचारियों को दीपावली का गिफ्ट दिया है। जी हाँ दोस्त, इससे बढ़िया, इससे अच्छी खबर शायद ही कभी सुनने को मिले। उत्तर प्रदेश में इतने दिन से टीचर लोग या सरकारी कर्मचारी भैया पुरानी पेंशन लागू करने के लिए धरना दे रहे आंदोलन के, लेकिन यहाँ पर योगी जी की सरकार सुनने का नाम नहीं ले रही है। लेकिन एक पंजाब की सरकार है, वहां पर दीपावली का गिफ्ट आप देख सकते हैं कितना बढ़िया दिया गया। अगली अपडेट है कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में कनिष्ठ सहायक के बारह सौ बासठ रिक्त पदों पर चयन के लिए आयोजित की जाने वाली कनिष्ठ सहायक मुख्य परीक्षा के लिए अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए हैं। याद रखिएगा, प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 के अभ्यर्थियों को किया जाएगा शॉर्ट लिस्ट। तो यहाँ पर भी PET जरूरी हो गया। तो मतलब याद रखिएगा कि आप में से काफी बच्चों ने PET का पेपर छोड़ दिया, तो आप काफी वैकेंसी से भी छूट जाएंगे। ठीक है, तो एक और बात जरा देख लीजिए कि जीवन का लंबा समय सरकारी सेवा में देने वाले पर भी कोषागार के बाबुओं को तरस नहीं आता। जिंदगी के 80 से अधिक बसंत पार कर चुके इन पेंशनरों को सरकार 20% पेंशन वृद्धि का तोहफा देती है, मगर इसका लाभ उन्हें समय पर नहीं मिल पाता, उनसे मोल भाव किया जाता है। निदेशालय ने सख्ती की तो बीते कुछ महीनों में प्रदेश के 80 पार वाले 17,000 से अधिक पेंशनरों को पेंशन वृद्धि का लाभ दिलाया गया। इसे लटकाने वाले तमाम लोगों पर कार्रवाई भी की गई। तो ये सब दोस्तों मामला रहता है। बाकी कुछ और अपडेट्स आएंगे तो अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। तो वीडियो के अंत में दोस्तों एक बात और, आज धनतेरस है तो ठीक है, दीपावली के आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। बाकी गाइस उम्मीद करेंगे जब नेक्स्ट दीपावली आए 2023 में, तब तक आप लोग सहायक अध्यापक के पद पर नियुक्ति पा चुके हों। ठीक है, जिन बच्चों का टेट क्लियर नहीं है, DELED में फाइनल चल रहा है, सिर्फ बैक बची है, तो गाइस पूरी उम्मीद है कि अगली दीपावली तक वैकेंसी भी आ जाएगी और आप लोग नौकरी भी पा सकते हैं। बस एक साल और जी जान लगाकर मेहनत कर लीजिए, उम्मीद है कि नौकरी आपके हाथ में होगी। देखिए 2022 में नौकरी आने से रही, ठीक है, इस समय आपका पूरा फोकस होना चाहिए टीईटी का एग्जाम। अगर आपका टेट क्लियर नहीं है, क्लियर है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो लग जाइए। स्कूटनी रिजल्ट के लिए हमें कमेंट बॉक्स में लिंक दिया है, जैसे लिंक एक्टिवेट होगा आप रिजल्ट डाउनलोड कर पाएंगे। फेल छात्रों के लिए UPTET, CTET, super TET आवेदन, हर एक अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। फिर मिलते हैं, stay connected, have a nice day.